तो यहां पर iPhone 12 series का price drop हुआ है और यहां पर कितना price cut हुआ है वो भी आपको वीडियो में पता चलने वाला है पर वीडियो को शूरू करने से पहले यह सबसे major price cut होने वाला है iPhone 12 series का इतने time में क्योंकि यहाँ पर जो price drop Amazon पर हमें देखने को मिल रहा है वो flip card पर भी हमें देखने को नहीं मिलता है अब यह चीज आपको note करनी है and most valuable जो device आपको भी देखने को मिल रहा है iPhone 12 series में वो है iPhone 12 mini अगर आपने वीडियो का title thumbnail देखा है तो आपको समझ में आ गया कि वाई क्या price drop है और exactly कितने value पर आता है iPhone 12 mini का piece भी रहे तो यहाँ पर आपको सारी details सारा explanation मिलने वाला है कि वाई क्या price drop है आपको कौन सा device अभी prefer करना चाहिए और अभी नहीं करना चाहिए और उपर से यहाँ पर मैंने time space दिया है और particular वीडियो पर अगर आपको jump करना है तो आप jump भी कर सकते हैं तो यह वीडियो को जो है वो like करो, share करो, subscribe करो साथ में साथ जो bell icon है उसको smash करना मत बुला तो चलिए जोड़ो के शुवात कते हैं यहाँ पर यह वीडियो को शुरू करने से पहले यह question का मेरे को answer दे देना है बहुत लोगे question करते हैं कि वाई यह तुने वीडियो अभी क्यों बनाई यहाँ पर हमें कोई sale देखने को नहीं मिलता है अगर आप यह video 2-3 months के बाद देखते हो तो भाई कोई sales नहीं बनता है तब के time यह जो sale है मतलब यह जो offer है वो valid नहीं रहेगा सबसे पहले हम लोग बात कते हैं iPhone 12 mini के बारे में अब यहाँ पर इसका जो 64 GB variant है वो आता है 58,999 यह चीज आप note करो मेरे सबसे यह अभी तक का सबसे most अच्छा का सब price drop मिला लेटेज वाले iPhone पे और यहाँ पर यह अच्छा का सब value भी दे रहा है अगर Apple यह original pricing रखता तो भाई यह phone चल जाता और बहुत ही जाता बट आप मैं यह अच्छी deal मिलेगी और यहाँ पर यह चीज आप note करना यह 58,999 इसकी pricing cut है उसके बाद यहाँ पर अगर आप HDFC का मतलब यह जो भी card support कता है कोई भी credit card support कता है उसके बाद जो price cut होगा वो अलगी होगा और अभी बात कते है आइफोन 12 मिनी का 128 GB यह आपको मिलता है 64,900 का यहाँ पर अगर आपको 128 GB purchase करना है तो आप purchase कर सकते हैं और यहाँ पर जो 256 GB है मतलब 256 GB वहाँ पर आपको इतना अच्छा काजा offer नहीं मिलता है बट स्टेल आप Amazon पर जाके चेकाउट करना अगला जो iPhone आता है हमारा आइफोन 128 GB के बारे में और यहाँ पर हमें मिलता है 75,900 रुकीज का यह आइफोन और अच्छी डील है 84,000 के आसपास मिलता था मतलब ठीक है यहाँ पर हमें जो आइफोन 12 मिलता है 256 GB वहाँ पर हमें offer अच्छा कासर नहीं मिलता है यहाँ पर ऐसा लग रहे हैं जान बूच के price cut न 128 GB में और यह आता है 1,15,900 से यहाँ पर 256 GB तो यहाँ पर उसका जो प्राइजिंग है वह बता देता हूं तो 1,25,900 यहाँ पर 512 GB आता है 1,45,900 परस्नली बोलो तो यहाँ पर जो आइफोन 12 Pro है उसके offer इतना अच्छा नहीं है अगर आपको इसका need है तो आप purchase करो और यह चीज लागो होती है आईपून 12 Pro Max पर आपर एक्जेक्ली यह जो 128 GB आता है वह एक लाग 25,900 आता है अब यहाँ पर जो 256 GB आता है वह आता है वह आता है 1,55,900 का पता नहीं यह क्यों ऐसा प्राइजिंग रखा है और प्राइजिंग घटिया रखी थी इंडिया में पिछल सब्सक्राइब करो अपने दोस्तों के साथ लाइकन जो है वो भी स्मेश का ना मत बूला नोटिफिकेशन पैनल दबेगा तो यह आपको मेरे वीडियो के अपकमिंग जो भी आएंगी वीडियो उसका नोटिफिकेशन मिलने वाला है